जब कहा जाता है कि उन्हें पढ़ाई लिखाई एजुकेशन से वंचित रखा जा रहा है, इसलिए वो बंदूक उठा रहे हैं। भारत में नहीं, दुनिया में बहुत बड़ी तादाद में गरीबी, भूखमरी और पढ़ाई लिखाई से वंचित लोग हैं। उन सब ने अगर हथियार उठा लिया ना, तो पढ़े लिखे अमीर करोड़पति और इंटेलेक्चुअल लोग नहीं बच पाएंगे।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए। पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Piyush Rai, आप देख रहे हैं QuestionHour Bharat. Prakash Raj का कहना है, Prakash Raj एक ऐसी शख्सियत हैं जो अपॉर्चुनिटी बहुत खोजते हैं। किसी भी मुद्दा, चाहे सेंसिटिव से सेंसिटिव हो, चाहे देश हित में हो, देश के अहित में हो, उस पर उनका अजीब सा स्टैंड हमेशा रहता है। और पिछले भी कई प्रोटेस्टों में शामिल रहे और अपना अपना व्यू अजीब तरीके का दिया, जो बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं था एक बहुत बड़ी ऑडियंस के द्वारा, लेकिन दिया। खैर, डेमोक्रेसी का मतलब यही है कि आपका व्यू किसी से भी परे हो सकता है, आप कुछ भी बोल सकते हैं, रख सकते हैं। लेकिन इन लोगों को प्रॉब्लम तब होती है जब उसी डेमोक्रेसी, उसी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का फ़ायदा कोई और उठा ले, कोई सच को सामने रखने के लिए उठा ले, कोई कश्मीरी पंडितों का दुख बयां करने के लिए उठा दे, कोई हूबहू चीज़ों को सामने रख दे। आप देख सकते हैं, प्रयास प्रयास ही भर किया है। आप समझ सकते हैं दो ढाई घंटे में कोई कितनी ही सच्चाई बता ले जाएगा, लेकिन प्रयास किया गया है, प्रयास को सबने सराहा है, यहाँ तक कि Aamir khan ने तक सराहा दिया। आप वीडियो देख सकते हैं।
और बताना चाहिए ये मूवी कैसी है।
नहीं, जरूर देखूंगा मैं, क्योंकि वो एक हिस्ट्री का ऐसा हिस्सा है जो हम सबको बहुत, हमारा दिल दुखता है उससे। तो कश्मीर में जो कश्मीरी पंडितों के साथ हुआ है वो यकीनन बहुत ही दुख की बात है, और ऐसी एक फिल्म जो बनी है उस टॉपिक पे, वो यकीनन हर हिंदुस्तानी को देखना चाहिए और हर हिंदुस्तानी को वो याद करना चाहिए कि एक इंसान पे जब उस पे अत्याचार हो तो क्या बीतती है। तो ये जो फिल्म बनी है, this is touch the emotions of all people who believe in humanity, and I think that's what is wonderful. So I will definitely watch the film, and I am so happy that the film is successful, and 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 I feel that this is a time in India which was sad, which I think that people should look at carefully and remember.
अगर ये व्यक्ति कह रहा है जिसकी बीवी को कुछ समय पहले तक डर लग रहा था, एक्स वाइफ, अब अगले मिशन पे होंगे भाई साहब। खैर, मुझे लगता है आपको भी एक चांस देना चाहिए, लेकिन खैर मुझे लग रहा है देख, देखने के बाद ही बोल रहे होंगे। मुझे लगता है इतने बेवकूफ़ होंगे कि बिना पिक्चर देखे उसको क्रिटिसाइज़ कर रहे होंगे। खैर, तो इनका कहना है, इन्होंने एक डेक्कन हेराल्ड के पोस्ट को रीपोस्ट किया कि भैया देखो क्या जर्नलिज्म दिखाई है, इनके स्पाइन है, इन्हीं के तो गूदा है सब कहने का। तो डेक्कन हेराल्ड ने कहा है कि कश्मीर फाइल को यूज़ किया गया है, आर्ट को यूज़ किया गया है हेट फैलाने के लिए। और Prakash Raj ने यह भी कहा है कि तमाम इतनी इतनी फाइलें हैं, गोधरा, जीएसटी, गंगा, ये वो, इतनी फाइलें हैं, इस पर कोई क्यों नहीं पिक्चर बनाता।
मैं कह रहा हूँ Vivek Agnihotri ने अपना होम प्रोडक्शन अपने खुद के पैसे लगाए, उनकी वाइफ ने लगाए, और तमाम जो भी को प्रोड्यूसर होंगे वो दूसरी बात है। क्या आप सक्षम नहीं हैं कि ये ज्ञान देने के बजाय खुद प्राइम मिनिस्टर ने कह दिया अगर आपको पिक्चर समझ में नहीं आ रही आप अपना पक्ष दिखाइए, आप पिक्चर बनाइए, वहीं से इंस्पायर हो जाते हैं। इतना तो सुनते ही होंगे क्रिटिसाइज, दिन भर तो मोदी मोदी लगा के रखते हैं लोग क्रिटिसिज्म करने के लिए, तो यही बात सुन ली होती। क्या आपके पास फंडिंग्स नहीं है? क्योंकि ऐसी भाषणबाजी आप करते हैं कहीं ना कहीं से सपोर्ट तो मिल ही जाता होगा। क्या आप इतने बढ़िया एक्टर नहीं हैं कि काम नहीं कर सकते? क्या आपका एक्सपीरियंस नहीं है? क्या आपके कॉन्टैक्ट्स नहीं हैं? किस चीज़ की कमी है? आप पैसा लगाइए, जो आप लिस्ट गिना रहे हैं उन पे पिक्चर बनाइए। आपको कश्मीर फाइल से इमीडिएट जो आज की डेट में इशू है उससे दिक्कत है, आप उस पर अपना पॉइंट ऑफ व्यू बनाइए। एक्सप्रेशन को एक्सप्रेशन से टारगेट करिए। और रही बात hate की, जो hate वाला एंगल बार बार कहा जा रहा है, बार बार इन लोगों का जि, जिसका जो उनका फॉलो बेस है, जो फ़ैन बेस है, जो फॉलोअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, इस चीज़ का यूज़ करके ये लोग बार बार एक नैरेटिव सेट करना चाहते हैं कि ये पिक्चर hate प्रोपोगेट कर रही है, ये पिक्चर एक प्रोपागेंडा है। ठीक है, इसमें कितना सच है, इस, इसका एक टेक्निकल अगर आप एनालिसिस करें, इसके कुछ तथ्यों पे जाएं, तो सिर्फ ये उनको सिर्फ इस चीज़ से मतलब है कि मुस्लिम्स को विलेन क्यों दिखाया गया। ठीक, मतलब कुछ सेंस है इस बात का। और दूसरा एक चीज़ ये कह रहे हैं कि मुस्लिम को दिखाया तो दिखाया, पाकिस्तान से क्यों नहीं दिखाया? एक बार भी ये क्यों नहीं कहा? शायद एक बार झलक दिखला दी, कुछ ना कुछ इशारा कर दिया कि पाकिस्तान से कुछ कनेक्शन था, लेकिन एक उनका कहना ये था कि अच्छे से कहो, पूरा पूरा यही कह दो कि पाकिस्तानियों ने मारा है, मुस्लिम वर्ड ही मत यूज़ करो। कुरान की आयतें जो नारे लगाए गए वो कुछ मत बोलो, उनको मुसलमान मत, उनको जामा मत पहनाओ कि मुसलमान हैं वो, वो दुनिया में कोई भी हो सकते हैं, मुसलमान नहीं हो सकते। बस इसी बात का दुख है। अगर ये पिक्चर कमर्शियल तरीके से अलग तरीके से पोर्ट्रे की जाती तो ये वही लोग होते जो प्रमोट करते, लेकिन बस इनकी तकलीफ़ इतनी ही है। तो इस पर कुछ बात कर लेते हैं, आइए। और मेरा सबसे बड़ा सवाल है कि आप और जनता से मैं चाहता हूँ कमेंट करके बताइए और उसको शेयर करिए, और ये जवाब मांगिए, सबसे मांगिए, चाहे मुंह से पूछ के मांगिए, चाहे मेरे वीडियो को शेयर करके मांगिए, और कहिए कि वीडियो देखो और कमेंट करके बताओ। जब से फिल्म इंडस्ट्री की शुरुआत हुई है और मुगले आज़म और तमाम ऐसी पिक्चरें ऐसे अभी तक कश्मीर फाइल्स से पहले तक, जस्ट पहले तक जितनी भी पिक्चरें बनी हैं, मैं पिक्चर वन से अब तक की बात कर रहा हूँ, इतना सेकुलरिज्म, इतना प्यार मोहब्बत भाईचारा दिखाने के बाद भी कश्मीर में जो करना था इनको इन्होंने कर लिया। कन्वर्जन्स अभी भी नहीं रुक रहे हैं, लव जिहाद, हिंदुओं को होली खेलने पे मार दिया जाना, ये तो रिसेंट की घटनाएं बता रहा हूँ, और ऐसा हर बार होता है। लव जिहाद के केसेस पे लड़कियों को सूटकेस में बंद कर करके फेंक देना, लव जिहाद के ऊपर ऐसे ऐसे ऐड बनना, कन्वर्ट ना होने पे लोगों की जान लेना, हिंदू लड़का मुस्लिम लड़की से प्यार कर ले तो हिंदू लड़के का काट दिया जाना, एन नंबर ऑफ इंसिडेंट्स हैं। कमलेश तिवारी। तो चलिए bollywood की ही एक हरकत मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो एक एक्टर था जिसने हैदर पिक्चर में काम किया था, उस एक्टर ने आतंकवादी बन गया और फिर भारतीय सेना द्वारा उसको गोली मार दी गई और वो मारा भी गया। तो ये है bollywood का सेकुलरिज्म। या तो आतंकवादियों को वो काम पे रखते हैं, या तो रैंडम मुस्लिम कभी भी आतंकवादी बन सकता है, ये यहाँ से मैसेज जा रहा है। ठीक, अगर ये सिनेरियो है, अगर ये सिनेरियो है और कश्मीरी पंडित बताते हैं कि हमारे पड़ोस में रहने वाला, हमारे साथ खेलने वाला, बच्चों के साथ बड़ा होने वाला, ऐसे ऐसे इंसिडेंट्स हैं, तो कैसे कह सकते हो कि पाकिस्तान से आया है? उस पिक्चर में महिलाओं के चीर दिए जाने का किस्सा है, गोलियों से भून दिए जाने का, बच्चों को मार दिए जाने का, गोलियां मतलब क्या क्या नहीं कर देने का हिस्सा है। उसके बाद आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वहाँ से आदमी प्यार का गुलाल लेके निकले और एक रैली लगाए और कहे कि हिंदू मुस्लिम भाई भाई। मुझे लगता है पिक्चर देख के कितनी हेट होगी, लेकिन वो पिक्चर देखने लोग नहीं जा रहे। मैं एक बार फिर से कह रहा हूँ, लोग ये कन्फर्म करने जा रहे हैं कि एक्चुअली में किस इंटेंसिटी से और क्या क्या हुआ था और किसने किया था और कौन कौन शामिल था, भारत सरकार, इंडियन मीडिया, फोर्सेस को कैसे रोका गया चीज़ें ठीक करने से, सुविधाएं नहीं दी गई, उस वक्त के नेताओं का क्या रोल था, ये सब था। एक किस्सा और मैंने ट्विटर पर पढ़ा, कितना सच है मैंने बहुत रिसर्च नहीं की, लेकिन मुझे लगता है सच है, मैंने कई जगह और सुना भी है मैंने, लेकिन रिसेंट में इस मुद्दे के ऊपर उन्नीस मार्च को मैंने पढ़ा, आप ट्वीट देख सकते हैं इनका। नाइनटीन फोर्टी सेवन में महाराजा की आर्मी, जिसमें बहुत बड़ी तादाद में मुसलमान थे, डोगरा थे और अन्य लोग भी थे, जब पाकिस्तानी आतंकवादियों ने, आतंकवादी कहूँगा, पाकिस्तान का कोई भी लड़ाका हो उसको मैं सेना, प्रोटेस्टर, रिबेलियंट, फाइटर नहीं, आतंकवादी, तो पाकिस्तानी आतंकवादी गुंडे जो भी थे वो जिहादी, जब कश्मीर पर अटैक कर रहे थे, और जाहिर सी बात है इस्लाम के नारे लगाएंगे, अल्लाह अकबर कहेंगे, जो भी अपने, जब ऐसा हो रहा था तो महाराजा की फ़ौज के जितने भी मुसलमान थे वो उस तरफ चले गए इस्लाम के नाम पे, और इस तरफ जो बचे हुए थे तो डोगरा सैनिकों ने तब तक संभाल के रखा, उनकी वीरता को मैं नमन करता हूँ, जब तक इंडियन आर्मी नहीं आ गई। अगर इसको भी अगर आप ये कहेंगे कि वो जो सैनिक शामिल थे वो भी पाकिस्तान से आए थे, जो मारने आए थे वो भी पाकिस्तान से आए थे, तो पाकिस्तानी दूसरे पाकिस्तानी के साथ चला गया, तो इसलिए बेचारे डोगरा लोगों को संभाल के रखना पड़ा, वरना आ, मामला तो सब सेकुलर ही था, गलती किसी की नहीं। तो हम एक ऐसे व्यक्तित्व, एक ऐसे कैरेक्टर पे कैसे भरोसा कर लें जो इस्लाम के लिए एक पिक्चर में काम करता हुआ एक्टर आतंकवादी बन सकता है कभी भी। कुछ लोग कहेंगे कि हमको सताया गया है और इसलिए हमने बंदूक उठा ली और मैसेकर कर दिया, आउट ऑफ द ब्लू कुछ भी कर दिया हमने, क्योंकि हमें लगा कि हम सताए हुए हैं। उस हिसाब से जो हज़ारों लाखों की तादाद में जो कश्मीरी पंडित सताए गए हैं, एक्चुअली उनकी जो तादाद है, अगर उन्होंने बंदूक उठा ली सिर्फ इसी बेसिस पे, तो वो जिस दिन चाह देंगे, और उनके पास सपोर्ट की कमी नहीं है, मैं लिख के देता हूँ उनके पास सपोर्ट की कमी नहीं होगी कभी, अगर वो चाह दिए तो। मैं कोई धमकी नहीं दे रहा हूँ, मैं सिर्फ एक थ्योरी बता रहा हूँ कि अगर ऐसा हो गया, इमेजिन करने के लिए कह रहा हूँ। लाखों की तादाद में निकाले गए, प्रताड़ित किए गए, परिवारों का मास रेप, मर्डर, बुचरी सब कुछ हो गया। उन लोगों ने ठान लिया कि हमें खाली करना है, क्लेंस करना है पूरा, हमें एंटी वायरस बनना है और कश्मीर से वायरस को हटाना है, तो उनके पास बहुत सपोर्ट होगा अगर वो करना चाह दिए। एक एग्जाम्पल बन जाएगा कि कैसे अपनी ज़मीन वापस ली जाती है और कैसे वाकई में प्रताड़ित किया हुआ आदमी रिएक्ट करता है। इतना दुख, इतना एंगर उनके दिल में है, और उसको सपोर्ट करने के लिए अगर रेस्ट ऑफ द कंट्री के हिंदुओं ने साथ दे दिया, हिंदू ही देंगे, मुसलमानों को तो अभी भी यही लगता है कि सिर्फ मुसलमान ही प्रताड़ित थे कश्मीर में, और जो निकाले गए, जिनके घर परिवार उजाड़ दिए गए, वो उन, उन्हीं लोगों ने प्रताड़ना दी थी। तो ये आज तक तो कहीं नहीं देखा है ह्यूमन हिस्ट्री में। एक किस्सा मैंने ट्विटर पर पढ़ा, बहुत अच्छा है, आप चाहें तो सर्च कर सकते हैं। एक महिला के बारे में है कि इन्होंने एमए किया, इन्होंने एमए किया जर्नलिज्म में, मास कॉम में, और क्वालिफाई किया कम कश्मीर एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज। उसके बाद इन्होंने शादी की बिट्टा कराटे से, जो वो बिट्टा कराटे जिसने एडमिट किया कि उसने कश्मीरी हिंदुओं को मारा है, किल किया। मतलब वो महिला, मैं कोई बड़ी बात नहीं कि जो हिजाब पे महिलाएं आज ब्लंट हो रही हैं कि हमें हिजाब पहले चाहिए, किताब बाद में चाहिए, हिजाब रोक के हमें पढ़ने से रोका जा रहा है, कोई बड़ी बात नहीं कि उनका भी स्टैंड हो सकता है और इस पर एग्री करेंगी। वो महिला जिसने पढ़ाई की, पढ़ी लिखी मुसलमान महिला, आप लेवल ऑफ इंटेलिजेंस समझ सकते हैं जब कहा जाता है कि उन्हें पढ़ाई लिखाई एजुकेशन से वंचित रखा जा रहा है, इसलिए वो बंदूक उठा रहे हैं। भारत में नहीं, दुनिया में बहुत बड़ी तादाद में गरीबी, भूखमरी और पढ़ाई लिखाई से वंचित लोग हैं। उन सब ने अगर हथियार उठा लिया ना, तो पढ़े लिखे अमीर करोड़पति और इंटेलेक्चुअल लोग नहीं बच पाएंगे। तो ये दो कौड़ी का लॉजिक अपने पास रखिए। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।